नमस्कार, AAPKi Jan Adalat news से मैं हूँ Rajabhaiya Pal। आज 22 मार्च है और आज हम और आप अपने घरों में बैठे हैं। आज पूरा देश, पूरा हिंदुस्तान, आज हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील पर पूरा देश आज अपने घर पर बैठा है। कोरोना जैसी गंभीर बीमारी से लड़ने के लिए हम और आप तैयार हैं और आज हम कोरोना वायरस पर बात करने वाले हैं कि आखिरकार कोरोना क्या है, कोरोना नाम क्यों दिया गया है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि रिसर्च सेंटर पर ये देखा गया है कि कोरोना जो है माइक्रोस्कोप से देखने के बाद ये पता चला है कि ये कोरोना जैसा दिखता है, इसलिए इसका नाम कोरोना रखा गया है। अब हम बात करेंगे कि कोरोना वायरस के लक्षण क्या हैं और कोरोना वायरस कैसे फैलता है, कोरोना वायरस से बचने के लिए क्या उपाय हैं और हम इसको कैसे इस पर फतेह कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कोरोना वायरस के लक्षण क्या हैं। एक ऐसी गंभीर बीमारी, एक ऐसी खतरनाक बीमारी है जो एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलती है। कोरोना वायरस के सबसे पहले लक्षण ये है कि आपको यदि सर्दी होती है, जुकाम होता है, खांसी आती है, छींकें आती हैं, तो ये समझ लीजिए कि आप कोरोना वायरस के चपेट में आ सकते हैं। लेकिन खांसी, जुकाम, बुखार होना लाजमी है। यदि आप ये समझें कि ये बीमारियां आपके से आप घिरे हुए हैं तो आप कोरोना के शिकार हो चुके हैं, तो ये आप दिमाग से निकाल दीजिए। ये उनके लक्षण हैं। एक बार यदि आपको सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार होता है तो आप स्थानीय प्राथमिक उपचार ले सकते हैं, अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। कोरोना वायरस को यदि गंभीरता से देखा जाए तो यदि आपको छींके आते आते आपकी आंखें आपकी आंखें लाल होने लगती हैं, आपको तेज बुखार आता है और आपको सांस लेने में बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, तो आप समझ लीजिए कि आप कोरोना वायरस की चपेट में आ चुके हैं। तो तत्काल आपको अपना सैंपल स्थानीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर या आपके जिला चिकित्सालय केंद्र में आप तत्काल जांच करा लीजिए कि आखिर कोरोना वायरस से बचने का क्या उपाय है। तो ये तो ये हमने लक्षणों पर बात की है। अब हम सीधे चलते हैं, आपको सावधानियों के बारे में बात करेंगे। कोरोना वायरस से बचने के लिए हम क्या करें? बचने के लिए हमें एक दूसरे के संपर्क में आने से बचना है। कोरोना वायरस में यदि आपको सर्दी, जुकाम, बुखार ये आता है तो आप ये कोशिश करें कि आप भीड़ भाड़ इलाके में ना जाएं, क्योंकि आप भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाते हैं तो निश्चित रूप से ये आपके जो वायरस है, आपका जो संक्रमण वायरस आपके अंदर है, वो वायरस दूसरे को पास जा सकता है। तो ऐसे में आ, हम और आपको एक मीटर की दूरी से आपको दायरे में रहकर बात ना करें, एक मीटर से की दूरी होना चाहिए बात करते समय। नंबर दूसरा लक्षण ये है कि हम और आप जब भीड़ भाड़ वाले इलाके में होते हैं तो सबसे पहले मास्क लगाना अति आवश्यक है। वैसे डॉक्टरों की टीम ये बता, एक्सपर्ट टीम ये बताती है कि मास्क केवल उन्हीं लोगों को लगाना चाहिए जो सर्दी, जुकाम, बुखार या सांस की तकलीफ़ों से जूझ रहे हैं। मास्क लगाना उनके लिए अति आवश्यक है। एक स्वस्थ और हेल्दी व्यक्ति को मास्क लगाना आवश्यक नहीं है, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये डॉक्टरों की टीम बता रही है। यदि आप खांसी, जुकाम या इन जो हमने बीमारियां आपको बताई हैं इनसे पीड़ित हैं तो आपको मास्क लगाना आवश्यक है। और आपके घर में जो जितने भी सदस्य हैं उन सभी सदस्यों को मैं सलाह देना चाहूँगा कि वो मास्क आवश्यक रूप से लगाएं। यदि आपके घर में सभी व्यक्ति हेल्दी हैं, स्वस्थ हैं और यदि वो किसी बीमार व्यक्ति के साथ आसपास दायरे में आते हैं तो आपको ये संक्रमण के आप घेरे में आ सकते हैं, तो बचाव रखने के लिए मास्क लगाना वहाँ आवश्यक हो जाता है। तो ये हम बात कर रहे थे और हमने आपसे लक्षणों की बात की है। आपको हम सीधे आप चलते हैं आपकी सावधानियों के बारे में बात करें तो सबसे पहली सावधानी यही है कि आप भीड़ भाड़ वाले इलाके से दूर रहें, मास्क लगा के ही जाएं भीड़ भाड़ वाले इलाके में। नंबर दो पर हम बात करना चाहेंगे आपसे कि आप जब आपको खांसी, जुकाम या बुखार होता है तो अधिकांश लोग हमारे लोग मेडिकल या अस्पताल जाते हैं तो वहाँ पर देखा जाता है तो सबसे ज़्यादा वायरस होने के होने का कारण रहता है, क्योंकि मेडिकल अस्पतालों में वही लोग जाते हैं जो बीमार होते हैं। तो ऐसे में बीमार लोग लोग जब अस्पताल या मेडिकल जाते हैं तो वहाँ पर वायरस का खतरा बढ़ जाता है। तो ऐसे में मेरी आप लोगों से सलाह है कि आप मेडिकल या अस्पताल जाने के बाद, दवा लेने के बाद जब घर आएँ तो आप अपने हाथ अच्छे से धोएं। और हाथ जो लोग धोते हैं वो कई प्रकार के हाथ धोने का भी एक तरीका होता है। लोग हम देखते हैं कि लोग फॉर्मेलिटी करते हैं हाथ धोने के लिए, तो ये हाथ जब धोएं तो आपकी दसों उंगलियां हैं वो और आपको ये यहाँ से हाथ धोएं। मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ से आपको हाथ धोना चाहिए। और जो हाथ धोने का तरीका है, कई मैंने मैंने कई लोगों को देखा है, मैं आपको बताना चाहूँगा कई लोग जो हाथ धोते हैं वो हाथ इस तरीके से धोते हैं और उसके बाद ऐसे करके वो निकल जाते हैं। ये हाथ धोने का तरीका बिल्कुल गलत है। हाथ धोने का जो तरीका है वो सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप, ये ज़रूरी नहीं है कि हाथ धोने के लिए आप सैनिटाइज़र का ही उपयोग करें। यदि आप गांव में निवास करते हैं, गांव में रहते हैं, वहाँ सैनिटाइज़र नहीं है तो ऐसी स्थिति में आप डिटॉल का उपयोग कर सकते हैं या आप किसी किसी भी सोप का उपयोग आप कर सकते हैं। आप सोप को इस तरीके से मलेंगे, इस तरीके से धोएंगे, इस तरीके से धोएंगे, इस तरीके से धोएंगे, इस तरीके से धोएंगे। इस प्रकार से आपको लगभग 20 सेकंड तक अपने हाथ धोते रहना है। और हाथ धो, अक्सर लोग हम देखते हैं कि हम अपने ये नाखूनों की तरफ ध्यान ही नहीं देते हैं, तो इसमें ये बताया गया है कि आपको ये नाखून साफ करना चाहिए, नाखूनों को अच्छे से, ये अंगूठे को अच्छे से धोना चाहिए। इस प्रकार से आपको धोना चाहिए। लगभग इस प्रकार से आपको 20 सेकंड तक 20 सेकंड तक अपने हाथों को अच्छे से धोना चाहिए। और अब अभी जो हम जिस वायरस से जूझ रहे हैं, पूरा देश पूरा विश्व आज कोरोना के सख्त घेरे में है, तो हमें और आपको अपने प्रति घंटे में मैं समझता हूँ कि हाथ धोते रहना चाहिए। हाथ धोने मतलब हाथों से संक्रमण फैलता है, अधिकांश रूप से देखा जाता है, तो आप इस पर विशेष फोकस करें। ये भी बताया जाता है कि हम आज पूरा विश्व, पूरा देश में मोबाइल का उपयोग सबसे ज़्यादा किया जा रहा है। तो हम और आप अधिकांश क्या करते हैं कि किसी भी समय मोबाइल को अपने हाथों में ले लेते हैं, जिससे क्योंकि मोबाइल और लैपटॉप ये दो चीज़ें हैं कि जिन पे सबसे ज़्यादा वायरस का खतरा पाया जाता है। तो हमें और आपको जिसके इसके जो केमिकल्स आते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसको पानी से धो दें या लैपटॉप को पानी से धो दें बचाव के लिए, इसके अलग अलग केमिकल्स आते हैं, उन केमिकल्सों से आप टिश्यू पेपर से मोबाइल को आप क्लीन कीजिए, लैपटॉप को आप क्लीन करके ही मोबाइल या लैपटॉप का इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये सावधानी के मैं कोरोना वायरस से बचने के लिए मैं आप तक ये आपको उपाय बता रहा हूँ। मैंने बताया आपको कि हाथ अच्छे से धोएं, भीड़ भाड़ इलाके में ना जाएं और इस सामने व्यक्ति के, किसी भी व्यक्ति के सामने यदि आप इस बीमारी से ग्रसित हैं, यदि ये ज़रूरी नहीं है कि आपको कोरोना हो, आपको खांसी जुकाम भी हो तो किसी व्यक्ति के सामने आकर ना छींकें आप, क्योंकि आपके छींकने के बाद सामने को भी ये उसको भी ये संक्रमण बीमारी परेशान कर सकती है। आजकल देखा जा रहा है कि आम दुकानों पर, मेडिकलों पर ये अधिकांश मिलता है। मास्क और सैनिटाइज़र की मात्रा पूरे विश्व में, पूरे देश में बहुत ज़्यादा बिक्री इसकी की जा रही है। तो कई लोग इसका गलत उपयोग भी करते हैं। महंगे दामों में आज सैनिटाइज़र और मास्क को बेचा जा रहा है और ये देखा जाए तो ये ठगी करने का एक बहुत अच्छा तरीका मेडिकल स्टोर्स और दुकानदार यहाँ पर कर रहे हैं। मैं यहाँ पर ये भी कहना चाहूँगा कि कहीं ना कहीं उनके साथ भी शोषण हो रहा है, क्योंकि वो जहाँ से उनके माल सप्लाई हो रहा है वहाँ पर ये थोक के भाव में उन्होंने स्टॉक जमा कर लिया है, जिससे ये हर जगह उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, इससे वो महंगे दामों में वो वहाँ से ख़रीद रहे हैं। लेकिन मेरी आपसे सलाह है, गवर्नमेंट रेट पर जो देखा जाए तो दस बीस रुपये का, बीस रुपये का मास्क है, जो लोग आज यहाँ देखा जा रहा है पचास रुपये से लेके बड़ा हैवी माई मास्क है तो वो सौ रुपये तक का लोग खरीदने को मजबूर हो रहे हैं। ये एक तरीका होता है, ये जो मास्क हमने लगाया है, इस मास्क को पकड़ने के लिए आप सैनिटाइज़र का उपयोग करें या अपना अच्छा अच्छे से साबुन से धोएं अपने हाथ, तभी इसको पकड़ें, क्योंकि हो सकता है कि आपके हाथ गंदे हों और आपने इस मास्क को पकड़ लिया तो आपके वायरस, आपके कीटाणु इसके अंदर पहुंच जाएंगे और जब आप मुंह से लगाएंगे तो ये आपके बॉडी में प्रवेश कर जाएंगे। तो इसके लगाने का एक तरीका है जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि लोगों को मास्क लगाने का भी तरीका समझना चाहिए, क्योंकि जो मैंने डॉक्टर की एक्सपर्ट टीम है उससे उससे ये सीखा है। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये ये तीन जो पट्टियाँ हैं, ये पट्टियाँ बाहर की ओर होना चाहिए और इसमें एक नॉब्स रहती है, ये प्लास्टिक अंदर रहता है इसके, इसको इसको नाक की ओर लगाना चाहिए। मैं मैं प्रयास करता हूँ किस प्रकार से लगाना है, और भी आप इस संबंध में डॉक्टरों की एक्सपर्ट टीम से जान सकते हैं। तो मैं इस तरीके से इसका इस्तेमाल करता हूँ, ये नाक की तरह होना चाहिए। इस तरीके से मैंने इसको लगा लिया है।
ये इसका लगाने का एक सही तरीका है, मास्क लगाने का एक तरीका सही तरीका है। तो इस मास्क का उपयोग हमें इसलिए करना चाहिए क्योंकि ये यूज एंड थ्रो है और इसमें वायरस का ख़तरा कम रहता है। इसको लगाने, इसको आप दिन भर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगले ही दिन इसको आप, इसको ज़्यादा देर तक इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। तो मेरी आपसे सलाह है कि इसको कम से कम समय इसका यूज़ करें, फिर दूसरा आप मास्क का यूज़ कर सकते हैं। तो ये टिश्यू पेपर की तरह एक वर्क करता है। इसको जब इसको आप दूसरे दिन इसको लगाएं तो इसको खींच करके अपने इसको डस्टबिन में डाल दें, तो ये वहीं की वहीं उसका वायरस का ख़तरा जो है नहीं बढ़ता है और वो डस्टबिन में इसको नष्ट कर दिया जाता है। इस गांव में यदि मास्क या मास्क नहीं है तो ऐसी स्थिति में हमारे किसान जो इस समय हमारे इस चैनल को देख रहे हैं, उनका हमारे तरफ से ये सवाल आ रहा है कि हम, हमारे पास मास्क नहीं है, हम सैनिटाइज़र नहीं खरीद सकते क्योंकि बाज़ार में इस समय सैनिटाइज़र की कीमत सत्तर रुपये से लेकर सौ रुपये तक वसूली जा रही है। तो ऐसे में हमारे जो किसान भाई हैं या जो कहें गांव में मज़दूर भाई हैं, वो ख़रीदने में सक्षम नहीं समझते हैं, तो वो अपने घर में जो सोप रहता है, साबुन रहता है या सर्फ रहता है, उसको भी आप एक साफ बोतल में उसको तैयार करके उसको पैक बना करके उसको रख लें। जब भी आप घर से निकलें या कुछ काम करें तो उसको उससे धोते रहें अपने हाथ समय समय पर। और आप किसी भी साफ़ कपड़े का इस्तेमाल मुँह से कर सकते हो, लेकिन बशर्ते उसके लिए कंडीशन है कि आप जब भी उसका इस्तेमाल कर इस्तेमाल करके आपको धोना पड़ेगा लगातार आपको। मतलब आप आपने एक दिन उसको यूज़ किया तो जैसे आपने सुबह यूज़ किया तो आपको शाम के निकाल देना है, धोने के लिए डाल देना है और दूसरा आपको लगा लेना है। तो इसका ध्यान रखें, साफ़ कपड़े का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा यदि आप मास्क का उपयोग नहीं कर रहे हैं। दूसरा सैनिटाइज़र आप नहीं खरीद रहे हैं तो साफ़ बोतल में सैनिटाइज़र उसको सर्फ को उसको सोप बना ली बना लीजिए, उसको रख लीजिए। बताना चाहूँगा आपके घर में छोटे छोटे बच्चे भी होंगे, हमारे घर में भी छोटे छोटे बच्चे हैं, तो हम अधिकांश देखते हैं कि जब भी हम ऑफिस का काम लेकर के या अपने घर से बाहर से आते हैं तो घर में सीधे बच्चों को गोद में ले लेते हैं और हम अपने बच्चों को भी किस किस भी करने लगते हैं, तो ऐसे में वायरस का ख़तरा बढ़ जाता है। अपने बच्चों को हाथ में लेने से पहले आप अपने हाथ अच्छे से साबुन से धोएं उसको, जिस प्रकार से धोने का जो तरीका पूरे देश में बताया जा रहा है आपको यूट्यूब पर, जगह जगह चैनलों पर आपको बताया जा रहा है, उस तरीके से हाथ धोएं। ये मेरी आपसे विशेष सलाह है, तभी अपने बच्चों को गोद में उठाएं। और दूसरा मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक बहुत बड़ी अफवाह फैलाई जा रही है अखबार को लेकर के कि न्यूज़पेपर लोग हाथ में नहीं लेना चाहते हैं क्योंकि न्यूज़पेपर भी से भी वायरस का ख़तरा लोग समझते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है कि ये कहीं ना कहीं अफवाह है। मैंने इस इस संबंध में दैनिक भास्कर की टीम इस प्रकार से देखा जाए तो आज पूरे देश में दैनिक भास्कर सबसे बड़ा अखबार है और दैनिक भास्कर ने आपकी सुरक्षा को देखते हुए जिस प्रकार से उसका प्रकाशन, जिस प्रकार से प्रकाशन हो रहा है, किस प्रकार से वो छपता है, उसके, उसका हमने एक वीडियो भी तैयार किया है। नीचे आप देख सकते हैं कि ये जो आप देख रहे हैं, मैंने इस वीडियो को, ये वीडियो तैयार हुआ है, इसको आप देख सकते हैं कि दैनिक भास्कर टीम आपकी सेहत के साथ किसी प्रकार से खिलवाड़ नहीं कर सकता है, क्योंकि ये दैनिक भास्कर आज हिंदुस्तान के हर व्यक्ति की ज़रूरत है। दैनिक भास्कर आपकी पूरी सुरक्षा का ख्याल रखता है। तो ये मैंने आप, आपको जानकारी पहुंचाई है। दूसरा, डॉक्टर की एक्सपर्ट टीम ये एक्सपर्ट टीम ये बताती है कि जिस व्यक्ति के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता से लड़ने की शक्ति नहीं होती है, यानी ये रोग जो है वो विटामिन सी की कमी से होता है, तो विटामिन सी की पूर्ति के लिए ये बताया गया है कि हमें नींबू के पानी का इस्तेमाल करना चाहिए, संतरे का उपयोग करना चाहिए। मौसमी आजकल गर्मियों में आ रहा है, मौसमी और संतरा बहुत ज़्यादा मात्रा में मिल रहा है, तो इनका आप उपयोग कर सकती है, विटामिन सी की पूर्ति हो सकती है। इसके अलावा आप अदरक का सेवन कर सकते हैं और इसके अलावा इस गंभीर बीमारी से बचाव के लिए, वैसे मैं आप तो एक हकीकत में आपके सामने बताना चाहता हूँ, डब्ल्यू एच ओ रिसर्च ने ये जानकारी दी है कि अब तक कोरोना की कोई भी दवा नहीं है, इससे केवल बचाव और सावधानी ही सबसे बड़ा बचाव उपाय है। तो मेरा जहाँ तक ये बताते हैं डॉक्टर की एक्सपर्ट टीम की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए हमें विटामिन सी की भरपूर मात्रा में विटामिन सी लेना चाहिए। तो विटामिन सी के लिए नींबू पानी सबसे बेहतर है। इसके अलावा संतरे का जूस है, मौसमी का जूस का भी सेवन कर सकते हैं, अदरक का भी सेवन कर सकते हैं और हल्दी पानी का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में सहायक हैं। गिलो सबसे ज़्यादा उपयोगी माना गया है, तो गिलो जो है हमारे ग्रामीण अंचल में आराम से मिल जाता है। इसके अलावा तुलसी को भी बहुत महत्वपूर्ण बताया गया है, तो तुलसी का भी उपयोग आप आपके घर में तुलसी आसानी से उपलब्ध हो जाती है, तो तुलसी का भी उपयोग कर सकते हैं। तो अपने बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में ये सब सहायक होते हैं। आपसे सलाह है कि गर्मियों में कोल्ड ड्रिंक्स का अभी अभी उपयोग आप ना करें, ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, फ्रिज का पानी ना पिएँ। आप कोशिश करें कि आप ताज़ा पानी पीने की कोशिश करें। ताज़ा पानी जिस जिस प्रकार से फ़िल्टर का पानी होता है उस पानी का उपयोग कर सकते हैं आप। डॉक्टरों की एक्सपर्ट टीम बता रही है, बचाव हमने बता दिए हैं। और जब ये जहाँ तक ये बीमारी ऐसा बताया गया है, हेल्थ एक्सपर्ट टीम ये बताती है कि पचासी प्रतिशत, हंड्रेड में से पचासी प्रतिशत लोग इस बीमारी से बच जाते हैं, क्योंकि ये बीमारी जो है खांसी जुकाम वगैरह से फैलती है अधिकांश और उसका इलाज हो जाता है समय पर, तो ये बीमारी घर नहीं बना पाती है। पंद्रह प्रतिशत लोग ऐसे होते हैं जो कि कोरोना की चपेट में आ जाते हैं और ये कोरोना बीमारी जो जानलेवा होती है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ऐसे में सबसे बड़ा उपाय हमें केवल इन चीज़ सावधानियों की आवश्यकता है, तो हमें इन चीज़ों से सावधान रहना है कि आपको बुखार आता है, आंखें लाल होने लगती हैं, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, खांसी जुकाम या बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, तो वो ये कोरोना वायरस के लक्षण आपको समझ में आते हैं।
तो मैंने आपको यही बता दिया कि अभी भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचें, अपने ज़्यादातर मास्क लगाकर ही आप भीड़ भाड़ इलाके में पहुँचें और जिनको खांसी है, जुकाम है, उनसे एक मीटर की दूरी पर आप उनसे दूर रहें। तो ये सब चीज़ें हैं, तो इन चीज़ अपने इन इन पर भी हमें आप सबको ध्यान में रखना होगा। तो हम और आप कोरोना के इस जंग से लड़ सकते हैं। लोगों ने मानसिक रूप से कोरोना का इस प्रकार से अपने दिमाग में बसा लिया है कि जहाँ टेलीविज़न खोलो, रेडियो, अखबार, सब जगह कोरोना कोरोना चल रहा है। तो लोग क्या है कि मानसिक रूप से भी डिप्रेशन में कई लोग आ चुके हैं, जिन लोगों को खांसी जुकाम होता है तो एकदम वो घबरा जाते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हम कोरोना की चपेट में आ जाएं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपनी मानसिकता बदलें, सोच बदलें और इसका प्रॉपरली इलाज लें और सावधानियाँ सावधानियाँ देखें इनके और इनके बचाव के लिए आप कोशिश करें। तो हम और आप इस गंभीर बीमारी से जंग जीतने के लिए AAPKi Jan Adalat news लगातार तैयार खड़ा है, आपके साथ है। और आज हमने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश हित में आज जो जनता कर्फ्यू लगाया है, उसमें हम और आपने जो सहयोग किया है, आप सभी लोगों ने सहयोग किया, हम सब ने मिलकर के अपने देश से इस कोरोना को भगाने के लिए संकल्प को आज पूरा किया है। तो मेरा आप सभी लोगों से निवेदन है, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन मैं एक अच्छी सलाह आपको दे सकता हूँ और एक्सपर्ट टीवी लोगों से भी हमने ये ये जानकारी एकत्रित की है और डिस्क्रिप्शन में हमने वो तमाम सारे वीडियो लगा दिए हैं जिन पर आप और अच्छी जानकारी ले सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप इससे अच्छी जानकारी आप रख सकते हैं, इससे अच्छा नॉलेज आपके पास है, तो आप कमेंट बॉक्स में हमें अपना नॉलेज दीजिए ताकि हम आपकी जानकारी जनता तक पहुंचाएं। और इसके अलावा मेरा आप सभी लोगों से निवेदन है कि यदि आपने आज हमारी इस सलाह को आपने गहराई से समझा है आप, और इसके जाने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि आप हाथ मिलाने से बचें। अक्सर लोग हाथ मिलाते हैं तो हाथ बिल्कुल ना मिलाएं, अभी हाथ मिलाने की स्थिति नहीं है। आप नमस्कार करें, जो कि हमारी भारतीय संस्कृति सभ्यता का प्रतीक है। हाथ जोड़कर आप नमस्कार करें दूर से। और जो हमारे युवा हैं हाथ मिलाते तो इस प्रकार से भी आप अभिवादन कर सकते हैं। तो अभिवादन इस प्रकार से आज हम AAPKi Jan Adalat news के सभी दर्शकों के साथ अभि-, अभिवादन करते हैं, आप सबको नमस्कार करते हैं। और आप सब लोगों से निवेदन है कि इस चैनल को पसंद आया तो इस चैनल को आप अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल के आप नियमित सदस्य बन सकते हैं। और हम और आप कोरोना जैसी महामारी इस गंभीर समस्या से लड़ने के लिए तैयार खड़े हैं। जय हिंद।